नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। दोस्तों, इंडिया वर्सेस England तीसरा टेस्ट मैच समाप्त हो चुका है और यहां पर इंडिया ने England को 434 रनों की बड़े मार्जिन से हराया है। और इस मैच में Yashasvi Jaiswal ने अविश्वसनीय बल्लेबाजी की, दोहरा शतक मार दिया और अभी भी नाबाद थे। अगर इंडिया को बल्लेबाजी की और जरूरत होती तो Yashasvi Jaiswal तीसरा शतक मार देते। और ये वीडियो मैं स्पेशली Yashasvi Jaiswal को लेकर ही बना रहा हूं। जी हाँ दोस्तों, Yashasvi Jaiswal ने दोहरा शतक मारने के बाद post match presentation में एक बहुत ही इमोशनल बात कही है। मैं आपको पढ़कर बताता हूं, फिर मैं आपको ट्रांसलेट करके बताऊंगा, ठीक है ना। तो सुनिए दोस्तों, in India you have to fight for everything from a young age, even catching the bus to training, we grow up quicker in India. देखो दोस्तों, Yashasvi Jaiswal यहां पर कहना चाह रहे हैं, भारत में एक युवा लड़के को हर चीज के लिए संघर्ष करना पड़ता है, जैसे कि सुबह सुबह जल्दी उठकर बस पकड़नी है, फिर ट्रेनिंग में जाना है, फिर खाना टाइम पे मिलता है कि वो नहीं पता, काम जल्दी ढूंढना है, परिवार का बोझ जल्दी हमारे ऊपर आ जाता है। जैसे Yashasvi Jaiswal के साथ क्या हुआ आपको पता है ना, Yashasvi Jaiswal काफी कम उम्र में अपने परिवार को छोड़कर मुंबई में आ गए थे। वहीं पर एक छोटी सी टापरी में रहते थे एक तरीके से, जो कि वो बरसाती की बनी होती है, वहां पर बारिश में पानी भर जाता था। और आज आकाश चोपड़ा कमेंट्री के दौरान Yashasvi Jaiswal की स्टोरी सुना रहे थे कि ये प्रैक्टिस कैसे करते थे क्लब में। देखो दोस्तों, Yashasvi Jaiswal के पास क्लब में फीस भरने के भी पैसे नहीं थे, तो Yashasvi Jaiswal को क्लब के कोच, जो कि क्लब के मालिक थे, उन्होंने एक ऑफर दिया कि यहाँ पर सुबह साढ़े छह बजे से ट्रेनिंग शुरू हो जाती है, तो आप ऐसा कीजिए रात को साढ़े तीन बजे आइए यहाँ पर और साढ़े छह बजे तक ट्रेनिंग कीजिए, क्योंकि सुबह साढ़े छह बजे के बाद यहाँ पर इस क्लब के स्टूडेंट्स है वो प्रैक्टिस करेंगे। अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो आप सुबह साढ़े तीन बजे आइए और साढ़े छह बजे तक प्रैक्टिस कीजिए। तो Yashasvi Jaiswal रात को सोते नहीं थे, ये साढ़े तीन बजे प्रैक्टिस करने ग्राउंड में पहुंच जाते थे या क्लब के ग्राउंड में पहुंच जाते थे। और अगर Yashasvi Jaiswal सुबह साढ़े तीन बजे से प्रैक्टिस करते थे सुबह साढ़े छह बजे तक, तो ये बंदा सोता कब था यार, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रही। इस बंदे के अंदर क्रिकेट को लेकर कितनी ज्यादा डेडिकेशन थी, मतलब इतनी कम उम्र में ये सोना भूल गए थे और अपने काम को लेकर इतने डेडिकेटेड थे, इसलिए Yashasvi Jaiswal को सफलता मिली है। Yashasvi Jaiswal ने अपनी लाइफ में काफी ज्यादा संघर्ष किया है, पैसा भी नहीं था इनके पास, आपको पता होगा ये गोलगप्पे बेचते थे, पानी पूरी बेचते थे, उससे अपना गुजारा करते थे। और यहाँ तक कि Yashasvi Jaiswal ने तो ये भी बोला है कि वो अपने फादर साहब से पैसा भी नहीं मांगते थे, उन्हें शर्म महसूस होती थी, इसलिए वो अपने खाने पीने का खर्चा खुद उठाते थे, रहने का भी खर्चा खुद उठाते थे। तो दोस्तों, इससे तो साफ जाहिर होता है अगर आप मेहनत करोगे तो आपको सफलता मिलेगी। Yashasvi Jaiswal ने कितनी मेहनत की, अब उस मेहनत का Yashasvi Jaiswal को फल मिल रहा है। Yashasvi Jaiswal ने टोटल आठ मैच खेले अपने टेस्ट करियर में, उसमें से दो दोहरे शतक मार दिए, एक एक रनों की पारी खेली है। मतलब Yashasvi Jaiswal ने केवल आठ टेस्ट मैच खेले, उसमें से तीन शतक तो मारे, वो भी कोई छोटे मोटे शतक नहीं मारे, एक एक रनों का शतक मारा और दो England के खिलाफ लगातार दोहरे शतक मार दिए। मतलब Yashasvi Jaiswal कोई छोटा शतक नहीं मारते, 110, 120, 130 रनों का शतक नहीं मारते, वो डायरेक्ट डेढ़ सौ से ऊपर का शतक मारते हैं। जैसे दो दोहरे शतक मार दिए England के खिलाफ, एक वेस्ट इंडीज के खिलाफ एक रनों की पारी खेली। तो Yashasvi Jaiswal लाजवाब खिलाड़ी हैं। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि Yashasvi Jaiswal ने post match presentation में क्या कहा है कि इंडिया में कम उम्र के लड़के को कितना ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है। लाइफ शुरू से ही स्ट्रगल वाली चालू हो जाती है, कमाने के लिए देखना पड़ता है, खाने के लिए देखना पड़ता है, एवरीथिंग। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।